आज जिस टॉपिक पर बात होगी वो है conflict theories in political sociology. हम सब as student of political sociology के जानते हैं कि दुनिया के अंदर हर इल्म को तरक्की की ज़रूरत होती है और हर इल्म की तरक्की बहुत सारे फैक्टर्स पर बेस करती है। लेकिन एक ख़ास जहत जो है वो है कि एकेडमिक ग्रोथ में जो कंट्रीब्यूशन होता है वो एक तरफ उस इल्म के एक्सपर्ट्स का होता है, वो अपनी सोच अपनी फ़िक्र के साथ उस इल्म में इजाफ़ा करते हैं। तो Political Sociology के अंदर बहुत सारे स्कूल ऑफ थाट्स हैं जिन पर लिखने वालों ने इस इल्म की तरक्की में बहुत ज़्यादा रोल प्ले किया और इसको हमारे लिए रेलेवेंट भी बनाया और हमारे सीखने के लिए बहुत सारे सवाल और जवाब जो हैं वो इन्हीं कंट्रीब्यूटर्स की वजह से हैं। Conflict theories are basically emphasizing the role of social cleavages. अब ये सोशल क्लीवेजेस क्या होती हैं? अक्सर आपने ये टर्म सुनी होगी कि मुआशरे के अंदर जगह जगह पर डिवीजन होती है, तफरीक होती है, जिस तफरीक के ज़रिए वो मुआशरा तकसीम होता चला जाता है। ये क्लीवेजेस मुआशी भी हो सकती हैं, सियासी भी हो सकती हैं, मुआशरती भी होती हैं, मज़हबी भी होती हैं, सकाफ़ती होती हैं, कहीं ज़ुबान की वजह से होती हैं, यानी बहुत सारे अवामिल हैं, लेकिन उनको समझना एक Political Sociology के स्टूडेंट के लिए इस कॉन्टेक्स्ट में ज़रूरी है, क्योंकि अगर सवाल उठेगा, सवाल का जवाब तभी सामने आएगा और जब सवाल का जवाब सामने आएगा तो तभी मुआशरे के अंदर इन तमाम इख्तलाफात को दूर किया जा सकता है। तो ये समझ लीजिए कि Political Sociology जब सवाल उठाती है तो वो हमें समझाने के लिए, ताकि हम बहैसियत स्टूडेंट अपने इर्द गिर्द होने वाली उन तमाम नेगेटिव चीज़ों का कोई सोल्यूशन दे सकें। तो जो सोशल कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं वो बेसिकली किस चीज़ का आउटकम होते हैं? ये बाज़ औक़ात वो तमाम सियासी वाक़यात जो हमारे इर्द गिर्द वकू पज़ीर हो रहे होते हैं और वो सियासी वाक़यात के पीछे बाज़ औक़ात कुछ ऐसी पॉलिसीज़ मुतहर्रिक होती हैं जिन पर हमारा आपस में हमारी रज़ामंदी, हमारा कंसेंसस नहीं बन पाता। बाज़ औक़ात अदारों की वो कारकर्दगी होती है जिसकी वजह से मसाइल को हल होने में दिक्कत होती है, मसाइल हल नहीं हो पाते और इतना लंबा टाइम लग जाता है कि उन मसाइल की वजह से और ज़्यादा मसाइल जो है वो मुआशरे में जन्म ले लेते हैं।
तो जो conflict theories in Political Sociology हैं, इनका ये ख्याल है कि माशरे के अंदर जो क्लास क्लीवेजेस होते हैं, यानी मुख्तलिफ़ जो सोसाइटी के अंदर क्लासेस हैं, क्लास सबसे पहले मुआशी तफावुत की वजह से होती है, मुआशी दर्जाबंदी की वजह से जन्म लेती है और ख़ास तौर पर जैसे जैसे इंसानी माशरे का इर्तिक़ा हुआ, इसमें ख़ास रोल परफॉर्म किया है इन्हीं क्लासेस ने, इन्हीं दर्जाबंदियों ने। तो फिर कार्ल मार्क्स ने जब ख़ास तौर पर इसमें बात की और उसने मटीरियल इंटरेस्ट की बात की कि माशरे के अंदर जो तफरीक और तकसीम है वो किस वजह से है, वो तकसीम और तफरीक मटीरियल इंटरेस्ट यानी मुआशी मफादात की वजह से है, मादी मफादात की वजह से है। हम में से हर कोई अपनी बुनियादी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए स्ट्रगल करता है। बाज़ औक़ात ये स्ट्रगल किसी एक पॉइंट पर आकर आपस में इख्तलाफ बन जाती है, यानी अगर मेरा मतमह नज़र किसी दूसरे के लिए काबिल कबूल ना हो, मैं उसके ज़राए पे काबिज़ होना चाहूँ या कोई दूसरा मेरे ज़राए पर काबिज़ होना चाहे, तो ज़ाहिर है माशरे के अंदर इख्तलाफ पैदा होता है। फिर वो इख्तलाफ आगे चलकर सकाफ़ती इख्तलाफात की शक्ल भी इख्तियार कर लेता है। लेकिन अगर हम देखें कि with the passage of time, with the emergence of welfare states and liberal democracies, where people and every class of them enjoys maximum liberty and decision-making power through vote and elections, have challenges the notion of domination of one class over other. कि मगरिब का तो ये दावा है ना कि with the passage of time उनके यहाँ फलाही रियासतें वजूद में आई हैं जिसमें इस किस्म के मसाइल जो हैं, जब लोग अपने वोट दे सकते हैं, वोट से हुकूमतें बदल सकते हैं, अपनी राय का इजहार कर सकते हैं, तो अब इस किस्म के इख्तलाफात जो हैं उनकी हैसियत नहीं है। लेकिन अगर हम ये देखें कि जो लिबरल सोसाइटीज़ हैं उनके अंदर भी तो जो कैपिटलिस्ट टेंडेंसीज़ हैं, यानी ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा हासिल करने की जो जदोजहद है, उसकी वजह से भी तो इख्तलाफात पैदा होते हैं। तो अब हमें जो देखना है कि आजकल के दौर में जो मेजर कॉन्टेम्प्रेरी कॉन्फ्लिक्टिंग थ्योरीज़ हैं उनमें मार्क्सिस्ट थ्योरीज़ हैं जो पैसे की बुनियाद पर, ज़राए आमदन की बुनियाद पर, पावर रिसोर्सेज कौन ज़्यादा पावर पावर को हासिल कर सकता है। फिर क्रिटिकल थेरीज़ हैं, ये ये सब जो वर्ल्ड सिस्टम्स एंड ग्लोबलाइजेशन की थेरीज़ हैं, वेबर्स का कॉन्सेप्ट है, पावर पॉलिटिकल एलीट थेरी है, ये सब थेरीज़ जैसे जैसे दुनिया आगे बढ़ी है वैसे वैसे ही दुनिया के अंदर इख्तलाफात की नौइयत बदलती चली गई, मगर कुछ इख्तलाफात आगाज़ से लेकर आज तक मौजूद हैं। उनमें मुआशी मफादात, उनमें पावर, सियासत की बुनियाद पर इख्तलाफात और फिर ऐसे ही सकाफ़त की बुनियाद पर, यानी हर गिरोह दूसरे के ऊपर डोमिनेशन हासिल करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा ताकत हासिल करने के लिए जितनी ज़्यादा जद्दोजहद करता है, उसी तरीके से ये इख्तलाफात आगाज़ से लेकर आज तक मौजूद हैं। चाहे उनके नाम बदल जाते हैं, उनका लाहे अमल बदल जाता है, उनका तरीक़ेकार बदल जाता है, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि मुआशरे के अंदर से स्ट्रगल फॉर इंटरेस्ट, अपने मफादात के हसूल की जदोजहद ख़त्म हो गई या उसमें कोई कमी आ गई। हाँ, उसके अंदाज़ बदल रहे हैं, उसके नाम बदल रहे हैं, मगर आज भी हर इंसान इसी जदोजहद में है कि किसी तरीके से वो अपने मफादात के हसूल को यकीनी बना सके और उसके लिए वो कई तरीके के लाहे अमल इख्तियार करता है, जिसको Political Sociology है जो है वो कॉन्फ्लिक्ट थेरीज़ के मुख्तलिफ़ टाइटल देती है। लेकिन अगर हम देखें कि डिबेट यही है जो शुरू से आज तक चलती चली आ रही है।